सब्सक्राइब कीजिए infotech talks informative technical videos के लिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए सबसे पहले।
So welcome back to my channel guys, मैं हूं आपका दोस्त bhasker verma, लेके आया हूं CSS सीरीज़ की एक और वीडियो। दोस्तों टॉपिक चल रहा है अपना बैकग्राउंड प्रॉपर्टीज़ के बारे में, ठीक है। मैंने टॉपिक जब स्टार्ट किया था तो आपको स्टार्टिंग में बैकग्राउंड कलर के बारे में आपको बता दिया था, हल्का फुल्का बैकग्राउंड इमेज के बारे में मैंने बताया था और background repeat जो प्रॉपर्टी है उसके बारे में डिस्कशन चल रही थी। तो जो background repeat प्रॉपर्टी है इसके अंदर हमने स्टार्टिंग के ये फोर डिस्कस कर चुके थे, repeat, no repeat, repeat X and repeat Y. Space का भी मैंने आपको बताया था। बाकी के जो Round, initial एंड Inherit जो है इनके बारे में आज हम जो है डिटेल में डिस्कस करेंगे और प्रैक्टिकली आपको मैं बताऊंगा कि किस तरीके से हम इसे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, ठीक है। ये मैंने अपना HTML document open कर लिया है एंड <clears throat> बैकग्राउंड के बारे में आप एच वन एक में टैग ले लेता हूँ यहाँ पे, हेलो देर मैंने जस्ट ऐसे ही लिख दिया। ओके, स्टाइल बॉडी, पूरे बॉडी के ऊपर हम जो है बैकग्राउंड अप्लाई करना चाह रहे हैं। तो background repeat की एक प्रॉपर्टी थी Space, जिसके बारे में शायद मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका था, ठीक है। तो एक बार दोबारा से मैं दिखा देता हूँ आपको। बैकग्राउंड इमेज ले लेते हैं जिसके साथ, जिसके ऊपर हम ये अप्लाई करेंगे। इमेज का नाम था I M G dot G F I F, एक इमेज थी मेरे पास, ठीक है। ऑलराइट, सो रिफ्रेश कर लेते हैं। ये देखिए, ठीक है, ये दिख रहा है आपको Space का फ़ायदा क्या है। Space का फ़ायदा ये है कि आपका ये रिपीट होगा बट दोनों इमेजेस के बीच में ना थोड़ा सा Space आ जाएगा। जब आप पेज को जूम आउट करेंगे तो और इमेजेस आती रहेंगी बट बीच के अंदर आपको Space जो है विजिबल रहेगा, ठीक है। ये था रिपीट Space का। उसके बाद अगर वही रिपीट Round की मैं बात करूं, ठीक है, तो रिपीट Round में क्या होगा, इमेजेस आपको डिस्प्ले होंगी बट साइड टू साइड जो है वो बिल्कुल एक तो अटैच होंगी आपस के अंदर, ठीक है, अटैच होंगी। दूसरा क्या होगा कि हाफ इमेज नहीं आएगी, ठीक है, हाफ इमेज नहीं आएगी। मान लो जैसे आपने ये देखा था कि <clears throat> जैसे यहाँ पे साइड टू साइड जब इमेजेस आ रही थी तो क्या था कि पहले एक इमेज आ गई, फिर दूसरी आ गई, फिर उसके साइड में आधी आ गई, फिर नीचे कटी हुई इमेज आ गई। इसमें ऐसा नहीं होगा। इसके अंदर क्या होगा कि बिल्कुल एज टू एज इमेज जो है आपस के अंदर अटैच होंगे एक दूसरे से, ठीक है। ये देखिए, अगर मैं इसको जूम आउट कर रहा हूँ तो क्या हो रहा है, दो इमेज आ रही हैं, ठीक है, उनका जो है लंबाई जो है बढ़ती जा रही है, यानी सॉरी विड्थ जो है वो बढ़ती जा रही है, बट आपस में दोनों अटैच हैं। ऐसा नहीं है कि इस इमेज को set रखने के लिए उसने क्या किया, एक इमेज डाल दी, दो तीन, और फिर यहाँ पे हाफ इमेज डाल दी कॉर्नर में। नहीं, इमेज फुल होंगी और साइड टू साइड जो है आपस में अटैच होंगी और इसके अंदर जो है हाफ इमेज नहीं आएगी। तो कभी-कभी ये चीज़ें यूज़ में आ जाती हैं, अदरवाइज इनका कोई खास यूज़ नहीं है। जो मेन प्रॉपर्टीज़ हैं जिसके बारे में आज आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है, वो है अपनी initial एंड Inherit, क्योंकि ये सिर्फ रिपीट का नहीं है, ये इमेज के अंदर भी आपका आएगा और बहुत सी जो आपकी प्रॉपर्टीज़ होती है ना उसके अंदर ये initial और Inherit आपकी प्रॉपर्टीज़ आती हैं। तो इनको एक सिंपल से एग्जांपल से मैं आपको समझा देता हूँ कि initial और Inherit का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, ये स्टाइल चलो यहाँ पे पड़ा रहने देता हूँ इसको मैं, ठीक है। <clears throat> एग्जाम्पल ले लेता हूँ फटाफट से मैं। अ, कोई ऐसा मैं लूँ जिसका बाय डिफ़ॉल्ट कलर अलग हो, तो उसके अंदर आपका आएगा लिंक में। ओके, सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक डिव टैग ले लिया मैंने, क्लास हटा दी मैंने इसको, बट इसकी आइडेंटिटी मैं इसको दे देता हूँ, ठीक है। ओके, उसके बाद हम्म, यहाँ पे मैं मोबाइल ब्रांड्स, मोबाइल ब्रांड्स करके लिस्ट बना लेता हूँ। लिस्ट नहीं, मैं एक काम करता हूँ, एंकर टैग लगा लेता हूँ मैं। एंकर टैग में सबसे पहले आप एक मोबाइल ब्रांड ले लो एलजी, और उसका आईडी में भी उसे एलजी दे दो। देन एक सेकंड ब्रांड ले लो कोई भी, एप्पल ले लिया, ठीक है, वही मैंने उसको आईडी क्या किया, एप्पल दे दिया। देन थर्ड मैंने नोकिया ले लिया, ठीक है, आईडी मैंने इसको नोकिया दे दिया। तो ये एंकर टैग लेने का रीज़न क्या है मेरा, मैं आपको बता देता हूँ अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं है। <clears throat> सो डिव वन, ठीक है, आइडेंटिटी मैंने डिवीजन जो हमने बनाई है डिव टैग जो लगा के, तो उसका आईडी मैंने डिव वन दे दिया, ठीक है। उसके बाद जो एंकर टैग तीन लगाए सबको उनकी आइडेंटिटी दे दी उनके नाम से, ब्रांड नेम से ही, जो उनका डिस्प्ले नेम था वही मैंने उनको आईडी दे दी, जो इनका डिस्प्ले नेम है वही मैंने इसको आईडी दे दी, ठीक है। अब बात आती है स्टाइलिंग की। तो अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पे आईडी के थ्रू कॉल करके उसके ऊपर जो है स्टाइलिंग अप्लाई करूंगा। तो आईडी को कॉल करने का तरीका क्या था, हैशटैग आप लगाओगे और सीधा आईडी का नाम लिख दोगे, ठीक है। तो यहाँ पे मान लो मैंने डिव वन को, जो डिव वन है इसको मैंने कॉल किया और मैंने इसके अंदर जो प्रॉपर्टी लगा दी कलर, ठीक है, कलर मैंने रेड दे दिया। देख लेते रिजल्ट, इसको हटा देता हूँ मैं, ओके ठीक है। तो ये क्या था, डिव जो था, डिव के अंदर क्या था, डिव के अंदर ये टेक्स्ट था और उसका कलर मैंने क्या दे दिया, रेड दे दिया, ठीक है। बी आर टैग लगा देते हैं यहाँ पे अलग अलग करने के लिए, ओके। तो लिंक लेने का रीज़न ये था, यहाँ पे मैंने एंकर टैग क्यों लिया, क्योंकि यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट कलर ब्लू आता है, ब्लैक नहीं आता टेक्स्ट का, ठीक है। तो उससे आपको थोड़ा सा अंदाज़ा होगा मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये हो गया, ये तो हो गया डिव का आपका। <clears throat> डिव में मैंने क्या किया, रेड कलर दे दिया, ठीक है। अब आप क्या करोगे, जो सेकंड आईडी है आपकी क्या है, एलजी, ठीक है, एलजी। तो इसके ऊपर आप कोई भी कलर दे दो, इसके ऊपर आपने कलर दे दिया ग्रीन, डन। देन उसके बाद अब हम यूज़ करेंगे सबसे पहले अपनी initial प्रॉपर्टी का, ठीक है। तो थर्ड जो है आपका एप्पल, इसके ऊपर कलर कोई स्पेसिफिक नेम ना देके आप क्या करोगे, इस पर initial प्रॉपर्टी का यूज़ करोगे। आपने initial यहाँ पे लगा दिया। अब इससे क्या फ़र्क पड़ेगा, आप देखो रिजल्ट देख रहे हो क्या हुआ। ये मोबाइल रेड दे रखा था हमने क्योंकि डिवीजन का पूरा का पूरा रेड कलर दे रखा था, ठीक है। उसके बाद एलजी को मैंने स्पेसिफिकली ग्रीन कलर दिया है यहाँ पे। उसके बाद मैंने क्या किया, एप्पल को initial कलर दे दिया। तो initial टेक्स्ट का कलर कैसा होता है, ब्लैक। जस्ट बिकॉज ये एंकर टैग लगाया था, लिंक था, इसलिए इसका कलर क्या होता है, लिंक का बाय डिफॉल्ट ब्लू होता है। बट मैंने वहाँ पर स्पेसिफाई कर दिया कि भाई मुझे कलर जो है वो initial चाहिए, तो initial बाय डिफॉल्ट जो कलर होता है वो ब्लैक होता है, इसलिए एप्पल का कलर ऑटोमेटिक ब्लैक हो गया, ठीक है। तो ये यूज़ है initial प्रॉपर्टी का, यानी वो अपने initial कंडीशन में आ जाता है जो भी वो चीज़ होगी। टेक्स्ट की बात हुई तो टेक्स्ट क्या हो गया, initial ब्लैक होता है तो वो अपने initial कलर के अंदर आ गया। अब बात आती है Inherit की, तो अब मैं इसके लिए अपनी लास्ट आईडी का यूज़ करूंगा। उसके अंदर क्या है, <clears throat> कलर। सो मैंने यहाँ पे कलर करके क्या किया, Inherit कर दिया इसको, ठीक है। अब देखो आप Inherit का मतलब क्या होता है, कुछ समझ में आया? Inherit करते ये रेड कलर क्यों हो गया? तो Inherit का मतलब ये होता है कि जो इसमें एलिमेंट होता है वो अपने पेरेंट एलिमेंट से जो है प्रॉपर्टी पिक कर लेता है ऑटोमेटिकली। अब इसके अंदर पेरेंट क्या है, डिव है, यानी जो एंकर टैग आपकी है सारी वो इस डिवीजन के अंदर है, यानी ये डिवीजन यहाँ पे शुरू हुआ और यहाँ पे क्लोज हुआ, इसके विद इन, इसके अंदर ये सारी की सारी टैग हैं। तो मैंने क्या किया कि मैंने नोकिया जो अपनी आईडी थी ठीक है, तो इस आईडी से जो एलिमेंट है उसका कलर Inherit कर दिया, यानी वो अपने पेरेंट से कलर पिक कर लेगा। और पेरेंट यानी डिव, डिव का कलर क्या हमने स्पेसिफाई किया था, डिव का कलर हमने रेड स्पेसिफाई किया था, तो उसने क्या किया, ऑटोमेटिक अपने पेरेंट का कलर उठाया और डिस्प्ले कर दिया। initial में क्या था कि initial में टेक्स्ट जो है एंकर टैग होने की वजह से ब्लू कलर का हो गया था, लेकिन आ, हमने initial डाला है तो initial में कलर क्या होता है टेक्स्ट का आपका ब्लैक होता है। तो ये जो आपकी initial है, Inherit प्रॉपर्टीज़ हैं, ये आगे और बहुत सी चीज़ों में आएगी, इमेज में भी आएगी। तो मैंने आपको ओवरऑल करके एक ही वीडियो के अंदर ये चीज़ आपको बता दी है। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी और उम्मीद रखता हूँ कि आप प्रैक्टिकली ज़रूर ट्राई करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.